तीन साल पहले मैं यहीं की गलियों में घूमता था, सड़क पे घूमता था, तो लोग मुझे एक नंबर का घुमक्कड़ कह लीजिए आप, वो लोग मुझे संबोधित करते थे कि घुमक्कड़ है या घूम रहा है, इसके पास कोई दूसरा काम धाम नहीं है। टीचर अक्सर मेरे क्लास में आते थे और मुझे पीछे के सीट पर बैठ कर देखते हुए ताना मारते थे कि जाओ तुम गरीबों की मसीहा बनो और जाओ तुम यही काम तुम्हारे जीवन में रह गया, जाओ तुम गांव में बच्चों को पढ़ाना, तुम्हें खुद पढ़ना लिखना तो है नहीं। यह ज़रूरी नहीं है कि कहीं लिखा अगर हो कि दो लाख रुपए महीने कमाने से नींद आती है तो मैं उनको गलत साबित कर दूंगा। नींद दस हज़ार कमाने से भी आती है और सुकून की नींद आती है। बस वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस कार्य से वो पैसा पा रहे हैं। हमें गोली और बंदूक लेकर सीमा पे नहीं लड़ाई करना है, नहीं लड़ाई करने जाना है। हमें जो कुछ भी मिल रहा है उसी में हम लोगों की मदद करते रहते हैं और करेंगे भी। और जब तक मतलब है तब तक, मुझे यह नहीं पता मेरा जीवन दस साल है, पाँच साल है, लेकिन जब तक मैं रहूँगा कुछ ऐसा मिसाल बना कर यहाँ से जाने वाला हूँ कि लोग उसको याद रखेंगे।
नमस्कार, आदित्य पांडे नाम है मेरा और आप DNP India देख रहे हैं। इस समय हम देवरिया में मौजूद हैं और देवरिया में एक 23 साल का लड़का इस समय कुछ बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने का काम कर रहा है अपने संस्था अब्दुल कलाम वेलफेयर सोसाइटी से। इस अब्दुल कलाम वेलफेयर सोसाइटी के के साथ इस समय 46 बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने की काम की जा रही है। साथ ही साथ एक नॉर्मल शुल्क पे बच्चों को यहाँ पे शिक्षा भी देने की काम की जा रही है, जो कि इनके स्कूल के थ्रू होता है। लेकिन इस समय हम जब यहाँ पे मौजूद हैं तो इस सेवा संस्थान के द्वारा ये आप देख सकते हैं लाइब्रेरी भी चलाई जा रही है और बच्चों को कुछ निःशुल्क शिक्षा देने का काम भी किया जा रहा है। इस समय हमारे साथ अब्दुल कलाम वेलफेयर सोसाइटी के अध्यक्ष रजनीश पटेल हैं। रजनीश जी, बहुत स्वागत है आपका DNP India में।
सबसे पहले DNP India को बहुत सारा धन्यवाद और आपको भी ढेर सारा धन्यवाद।
रजनीश जी, ये ख्याल कहाँ से आया ये छियालीस बच्चों को आप इस समय निःशुल्क शिक्षा दे रहे हैं, उनके लिए लाइब्रेरी खोल के रखा है?
आ, मैं भी देखा है तो मैं अभी एक स्टूडेंट हूँ और मैं भी शिक्षा को देखा हूँ और जो मैं गलतियाँ कर चुका हूँ तो मैं नहीं चाहता कि आने वाले कल में जो बच्चे हैं वह शिक्षा में इतने पीछे पीछे रहें। तो इसलिए शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए मैं, मेरे मन में हमेशा से ख्याल रहता है कि मैं अपना सारा जीवन भी अगर देना पड़े शिक्षा को बढ़ाने में तो मैं यहाँ से देकर जाऊँगा और लोगों को शिक्षित बनाना ही मेरा परम कर्तव्य बन चुका है इस समय।
रजनीश आप कह रहे हैं कि आप खुद ही एक स्टूडेंट हैं, आप अगर शरीर से भी देखें तो आप युवा लगते हैं अभी। रजनीश, आपकी उम्र कितनी है?
मेरी उम्र बाईस साल पूरी हो चुकी है, तेईस साल अब शुरू हो गया है, तेईस साल अब चल रही है।
मात्र तेईस साल का उम्र और इतना बड़ा काम कि छियालीस बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दिया जा रहा है, ये ख्याल मतलब ये मोटिवेट मोटिवेशन ये आता कहाँ से है पहले तो?
आ, यह जो कुछ भी है, अगर आप किसी को अपने जीवन में आदर्श मानते हैं या उनके मार्गदर्शन पर चलने का कार्य करते हैं तो हर किसी के लिए संभव है। तो मैं भी कुछ लोगों को अपना आदर्श मानता हूँ और उनसे मार्गदर्शित होकर मैं उस पथ पे चल रहा हूँ निरंतर और निरंतर कोशिश करता रहता हूँ।
कौन है वो आदर्श?
मेरे आदर्श में ज़्यादा लोग तो नहीं है, लेकिन छः सात जो भी लोग हैं मैं उनके नाम आज बताऊंगा, यहाँ लूँगा भी। आ, मेरे आदर्श अब्दुल कलाम हैं, मेरे आदर्श सावित्री बाई फुले हैं, भगत सिंह हैं, मेरे आदर्श सुभाष चंद्र बोस हैं, महात्मा गांधी हैं। और उनमें अगर कोई ऐसा व्यक्ति जो मेरे आदर्श के लिए और मेरे मार्गदर्शक के रूप में काम किए हैं तो वो आदरणीय T S I Ram Vriksh Yadav sir हैं, जो जीते जागते एक सबूत हैं जिनके मार्गदर्शन में और उनको जब से मैं आदर्श माना तब से कुछ बेहतर करने लगा। नहीं तो तीन साल पहले मैं यहीं की गलियों में घूमता था, सड़क पे घूमता था, तो लोग मुझे एक नंबर का घुमक्कड़ कह लीजिए आप, वो लोग मुझे संबोधित करते थे कि घुमक्कड़ है या घूम रहा है, इसके पास कोई दूसरा काम धाम नहीं है। मैं लखनऊ में जब 2017-18 में था तो वहाँ से देखता था कि एक पुलिस वाला, एक व्यक्ति जो आ, उस पद पे जाकर वो साफ़ सफाई कर रहा है तो मैं क्यों नहीं कर सकता। तो यही से मेरी शुरुआत हुई कि मैं भी कुछ समाज में करूँ, इसलिए मैं उनको अपना आदर्श मानता हूँ। और ये जो तमाम अभी नाम पीछे लिए इनके जीवन से मैंने कुछ न कुछ सीखा है। सावित्री बाई फुले को मैं अपना आदर्श मानता हूँ। इसके पीछे का वजह रीज़न यह है कि अट्ठारह सौ अड़तालीस में जब कोई नहीं पढ़ता था, भारत में लड़कियों को कोई नहीं पढ़ाता था, तो उनकी आंदोलन शुरू हुई। उनकी आंदोलन जब शुरू हुआ तो उसमें लोग उनका विरोध करते थे, तो उनके ऊपर मलमूत्र फेंक देते थे, गोबर मिट्टी फेंक देते थे, फिर भी वो निराश नहीं हुई। तो उसको मैं अपने जीवन पे उतार लिया। लोग, मैं जब जाता हूँ तो लोग मुझे गाली देते हैं, बुरा भला करते हैं, तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि सावित्री बाई फुले ने जो आंदोलन शुरू किया, आज हमारे देश में लड़कियाँ पढ़ रही हैं। और यही वजह रहा है कि जब मेरा विद्यालय चालू हुआ उन दो हज़ार उन्नीस में, तो सबसे पहले मैं लड़कियों के फ़ीस को पचास परसेंट कम कर दिया। पचास परसेंट कम फीस लेता था लड़कियों का। तो गार्जियन मुझसे अक्सर शिकायत करते थे कि लड़कों से आप दो सौ ले रहे हैं, लड़कियों से आप सौ रुपये ले रहे हैं, तो क्यों ऐसा भेदभाव आप करते हैं। तो हम उनको सीधा एक लाइन में जवाब देते थे कि भेदभाव तो हमारा समाज ने भी लड़कियों के साथ किया है, क्योंकि लड़कियों को तो शिक्षा अठारह सौ अड़तालीस के बाद से मिली, जबकि हम लोग जब से भारत बना होगा तब से हम लोग शिक्षा पा रहे हैं। तो यह सब कुछ वजह रही है। अब भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, चंद्रशेखर आज़ाद को आदर्श मानने का वजह यह है कि वो लोग अपने देश के लिए कुछ कर सकते हैं। तो मेरे अंदर भी अगर मैं इस धूल मिट्टी में जन्म लिया हूँ और इस समाज में खेल कूद कर बड़ा हुआ, तो मेरे अंदर रग रग में अब यह चीज़ बैठ गया है कि मैं इस समाज के लिए, इस देश के लिए क्या करके जा सकूँ। अगर किसी के भला होने के लिए अगर मुझे जान भी देनी पड़े तो वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जिस समय हमारे देश में गुलामी थी उस समय उन लोगों को पता था कि बाहर निकलते ही गोली मार दी जाएगी। उन लोग 22 साल 23 साल की उम्र में, 18 साल की उम्र में फांसी पर झूल सके थे। तो आज तो हम लोग आज़ाद है, स्वतंत्र भारत में घूम रहे हैं, तो हमें तो थोड़ा सा अपने जीवन में कुछ करना है। हमें गोली और बंदूक लेकर सीमा पे नहीं लड़ाई करना है, नहीं लड़ाई करने जाना है। हमें जो कुछ भी मिल रहा है उसी में हम लोगों की मदद करते रहते हैं और करेंगे भी। और जब तक मतलब हैं तब तक, मुझे यह नहीं पता मेरा जीवन दस साल है, पाँच साल है, लेकिन जब तक मैं रहूँगा कुछ ऐसा मिसाल बनाकर यहाँ से जाने वाला हूँ कि लोग उसको याद रखेंगे।
आपने सावित्रीबाई फूले की बात की, महात्मा गांधी की बात की, भगत सिंह की बात की, इनकी स्टोरी हर कोई जानता है, ठीक। लेकिन आपने एक और नाम लिया टीएसआई रामवृक्ष यादव। पहले तो टीएसआई रामवृक्ष यादव के बारे में बताइए, क्योंकि हमारे दर्शक नहीं जानते होंगे। मैं चूंकि देवरिया का निवासी हूं तो मैं टीएसआई रामवृक्ष यादव को बहुत अच्छे से जानता हूं, लेकिन टीएसआई रामवृक्ष यादव के बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
टी एस I Ram Vriksh Yadav Jaunpur के रहने वाले हैं और देवरिया में करीब सात साल से रहे। इससे पहले वो बरहज में रहते थे, वहाँ पे वो साफ़ सफाई के लिए पूरे बरहज में फेमस थे। और मैं 2015 के बाद लखनऊ चला गया तो वहाँ से मैं फेसबुक पे देखा करता था कि एक यातायात उप निरीक्षक जाकर सड़क को साफ़ करें, नाले को साफ़ करें और जो जाम से है उसको निजात दिला रहे हैं। तो वह अपना कार्य, जैसे उनका काम यह नहीं था कि वो जाकर सड़क पे सड़क साफ़ करें, नाली साफ़ करें या जाकर पोखरे की साफ़ सफाई करें। तो मुझे लगा कि जब वो कर सकते हैं उस पद पे तो मेरी क्या औकात है, मुझे भी करना चाहिए। और वहीं से मैंने गांव में स्वच्छता अभियान नाम से शुरुआत की अपने संस्था में, और अब तक हम करीब पचपन स्वच्छ सफाई अभियान कर चुके हैं, जो हर रविवार को गांव में बच्चों को लेकर हम लोग किया करते थे। तो पहला सीख अगर मुझे किसी ने दिया है तो उन्होंने दिया और वहीं से शुरुआत हो गई मेरे कार्य करने की।
मतलब कि रामवृक्ष यादव आपके लिए एक मोटिवेशन का काम किए जिसके थ्रू आप ये काम करते जा रहे हैं।
हाँ हाँ, उनका योगदान मेरे जीवन में बहुत ज़्यादा है। और आज एक बात ये भी आप लोग के बीच में बता देना चाहते हैं कि इन सब के बीच में एक ऐसा भी शख्स है जिसके न होने के बाद शायद मैं कुछ नहीं कर पाता, वो मेरी माँ है। उनके सहयोग से ही सारा कुछ हो पाता है और कहीं ना कहीं वो मेरे लिए वो योद्धा है, वो देवी हैं जिनके आशीर्वाद से, जिनके साथ से मैं कुछ भी कर पाता हूँ। एक नाम मैं कहीं नहीं लेता था, लेकिन आज आपके बीच में यह बात रख रहा हूँ कि मेरी माँ ही वो पहली व्यक्ति हैं जिनकी वजह से मैं कुछ करने योग्य हुआ हूँ आज।
अच्छा रजनीश, आप कह रहे हैं कि आप विद्यालय भी चलाते हैं, मात्र दो सौ रुपये आप शायद बच्चों की फ़ीस बता रहे थे और जो वहाँ पे बच्चियाँ हैं उनकी फ़ीस आप सौ रुपये बता रहे हैं। इस समय कितने बच्चे हैं आपके यहाँ?
इस समय मेरे पास 200 बच्चे हैं। 2019 में साढ़े तीन सौ बच्चे थे, लेकिन कोरोना आने की वजह से और उसके बाद कुछ बढ़ोतरी हो गई भाड़े में, तो हमने ऑटो बंद कर दिया। इससे सत्तर अस्सी बच्चे कट गए। मुझे दुख उस बात का नहीं है, लेकिन जन सेवा के हित में मैंने यह फैसला लिया और ऑटो को मैंने बंद कर दिया।
रजनीश, जहाँ पे आज इस समय फ़ीस अगर प्राइवेट स्कूलों की बात की जाए तो प्राइवेट स्कूलों में जहाँ पे फ़ीस इस समय सात सौ रुपये, आठ सौ रुपये, हज़ार रुपये है, वहाँ पे आप मात्र इस समय डेढ़ सौ, दो सौ रुपये में पढ़ा रहे हैं। अगर हम बीस बच्चों के हिसाब से उसको देखें, दो सौ बच्चों की आपने बात किया, तो ये मात्र कुछ लगभग तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास में आते हैं। आप अपने यहाँ बहुत सारे टीचरों को भी रखे होंगे। हाँ, ग्रामीण इलाके हैं तो टीचरों की सैलरी प्राइवेट विद्यालयों में कम होती है, तो वहाँ पे टीचर को अगर देखा जाए तो हो जाता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो ग्रामीण इलाकों में फ़ीस भी नहीं देते हैं। तो ऐसे में आपके खुद का खर्चा कैसे चलता है और साथ ही जो छियालीस बच्चे आप निःशुल्क शिक्षा देते हैं उन लोगों का खर्चा आप कहाँ से लेके आते हैं?
आ, जितने बच्चे हैं उसी बच्चे में से मेरा हो जाता है और जो भी दस हज़ार, पंद्रह, बीस हज़ार जो मुझे मिल जाता है, उससे मेरा सुकून से ज़िंदगी कट जाती है और नींद भी बहुत सुकून से आता है। यह ज़रूरी नहीं है कि कहीं लिखा अगर हो कि दो लाख रुपए महीने कमाने से नींद आती है तो मैं उनको गलत साबित कर दूँगा। नींद दस हज़ार कमाने से भी आती है और सुकून की नींद आती है। बस वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस कार्य से वो पैसा पा रहे हैं। तो मुझे जो कुछ भी मिलता है उससे मेरा घर परिवार चल जाता है और आने वाले कल में भी अगर मुझे यह पता है कि अगर मैं अभी यह कर रहा हूँ तो आने वाले समय में कुछ और करूँगा, धीरे धीरे मेरा जो स्रोत है वो बढ़ता हुआ चला जाएगा।
रजनीश, आपके बारे में हमने जब पता किया तो पता चला आप एक इंजीनियर हैं।
हाँ, मैं 2019 बीटेक पास आउट हूँ मैकेनिकल से और उस मैकेनिकल वहाँ बंसल से मैंने बीटेक किया है लखनऊ में और मैं बैक बेंचर रहा करता था। टीचर अक्सर मेरे क्लास में आते थे और मुझे पीछे के सीट पे बैठ कर देखते हुए ताना मारते थे कि जाओ तुम गरीबों की मसीहा बनो और जाओ तुम यही काम तुम्हारे जीवन में रह गया, जाओ तुम गांव में बच्चों को पढ़ाना, तुम्हें खुद पढ़ना लिखना तो है नहीं। और सच कहें तो ईश्वर ने उसको सुन भी लिया और मैं आज के लिए इन गरीबों के लिए एक मसीहा के रूप में भी लोग आप देख सकते हैं। और आज वहाँ से अगर फ़ोन आता भी है उसी बंसल कॉलेज से तो वो लोग खुश होते हैं और बोलते हैं कि मुझे गर्व है कि आप मेरे यहाँ से पढ़ कर निकले हैं।
रजनीश, जब यहाँ से बच्चे शहर की तरफ रुख करते हैं, देवरिया चूँकि एक छोटा सा इलाका है, ग्रामीण इलाके यहाँ पे ज़्यादा हैं, जब ऐसे छोटे शहरों से जब बच्चे किसी बड़े शहरों की तरफ रुख करते हैं तो उनका ये सपना होता है कि वो किसी बड़े कंपनियों में काम करेंगे, लाखों की सैलरी उठाएंगे, 8 लाख, 10 लाख, 12 लाख रुपए के सालाना पैकेज को उठाएंगे। आपके मन में ये ख्याल नहीं आया?
आ, मेरे मन में बहुत से ख्याल आए, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे इस तरफ मैं चला गया ना तो मुझे अब सारे ख्याल ख़त्म हो गया और मैं अपने शौक़ को ख़त्म कर चुका हूँ, केवल ज़रूरतों पे चल रहा हूँ और शौक़ का जुनून सब मेरा यही सब बन गया है कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शिक्षित करना है जिनके पास शिक्षा नहीं है। मैं आते जाते कहीं भी क्षेत्र में जा रहा हूँ, अगर कोई मुझसे बोल दिया कि मुझे प्रॉब्लम है, दिक्कत है, मैं सीधे बोलता हूँ कि आप मेरे यहाँ भेजिए, मैं सारा संपूर्ण उठा लूँगा। ईश्वर उस चीज़ को देख रहे हैं, मेरी हर समय मदद करते रहते हैं ईश्वर, और लोगों के सहयोग से मैं सब कुछ कर पा रहा हूँ। और जीवन में देखिए, इंजीनियर बनना, डॉक्टर बनना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात है कि उस जीवन में सुकून कितना है आपको। और कहीं ना कहीं मैं एक सवाल बस पूछना चाहूँगा, जितने भी डॉक्टर, इंजीनियर या वैज्ञानिक बन जाते हैं, अगर उनके मन में, उनके दिल में इस देश के प्रति, समाज के प्रति एक परसेंट भी प्रेम नहीं है तो उनका डॉक्टर इंजीनियर बनना मेरे लिए व्यर्थ है। मैं इंजीनियर बाद में बना, सबसे पहले मैं जब बचपन में था तो इसी जगह पे, इसी धूल मिट्टी में मैं खेल कूद कर बड़ा हुआ हूँ। तो आज अभी मैं उसका फ़र्ज़ अदा कर रहा हूँ, शायद मेरी जीवन ख़त्म हो जाए तब भी उसका फ़र्ज़ ना चुका पाऊँ। अभी मैं फ़र्ज़ अदा करने के राह पे चल रहा हूँ।
और यह सोच जो है हम सभी को यह सिखाती है कि हम सब जिस स्तर पे पहुँचे। मैं तमाम अपने जो भी बच्चों के बीच में जाता हूँ उनको यह बात बोलता हूँ कि बाबू कल को आप I S P C S कुछ भी बन जाइएगा, अपने दिल में इस देश के लिए, इस समाज के लिए एक छोटा सा जगह ज़रूर रखिएगा और आप लोगों की मदद करिएगा। अब मैं इस सोच के साथ काम कर रहा हूँ कि अगर आज मैं 45 लोगों को शिक्षित कर रहा हूँ, वो 45 लोग शिक्षित होकर आने वाले समय में 500 लोगों को शिक्षित करेंगे। वह जब 500 लोग शिक्षित पाँच छः लोगों को करेंगे तो धीरे धीरे नेटवर्क बड़ा होता हुआ चला जाएगा। बच्चे इस चीज़ को महसूस भी करते हैं कि किस तरह मैं पैसों के अभाव में उन लोगों को शिक्षा दे रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं उस चीज़ को समझ कर वो पढ़ रहे हैं बच्चे, तो आने वाले कल में ज़्यादा बच्चे पढ़ेंगे। अब एक चीज़ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि शिक्षा पे किसी एक व्यक्ति का अधिकार नहीं है, हर व्यक्ति शिक्षित रहेगा जब तक मैं हूँ।
मतलब कि निःशुल्क शिक्षा दे के हर बच्चों तक आप शिक्षा पहुँचाने की कोशिश
हाँ, शिक्षा पहुँचाएंगे।
रजनीश, एक और सवाल कि जब 2019 आप पास आउट किए होंगे बीटेक, तो पास आउट करके जब घर की तरफ एक बार रुख हुआ होगा, घर से ये सवाल नहीं आया कि हमने कई लाखों बर्बाद कर दिए तुमको पढ़ाने के लिए और बेटा तुमको समाज सेवा सुझ-, सुझा हुआ है, आके यहाँ पे बच्चों को फ्री में पढ़ा रहे हो?
आ, इसकी शुरुआत जैसे 2016 में जब मैं बीटेक करने गया पहला साल ही, तो मेरे पिताजी एक्सपायर कर गए सेकेंड सेमेस्टर में। और जब मैं यहाँ से एक महीने बाद फिर लखनऊ गया तो एक रात हम लोग बैठे थे, क्लासमेट जो भी लोग थे, मेरे रूममेट थे, तो वहाँ मैं बोला कि यार मैं चाहता हूँ कि मैं आ, एक एक एन जी ओ का स्थापना करूँ, एन जी ओ के माध्यम से लोगों की सेवा करूँ। तो मेरे दोस्त लोग बोले कि क्या पागल हो गए, पागलों जैसी हरकत कर रहे हो, तुम्हारे सामने इतना बड़ा परिवार तुम्हारा है, तुम्हारे ऊपर जिम्मेदारी है, यह सब चीज़ें हैं। तो हम बोले कि यार मुझे करना तो वही काम है। तो यह बातें सुनकर मेरे दोस्त लोग आज भी उस दिन को याद है, और मैं जब भी जिक्र करता हूँ तो मेरे आँख में आंसू आ जाते हैं कि मेरे क्लासमेट रूममेट जो लोग थे वो लोग गुस्सा होकर मुझसे अलग कमरे में चले गए और मुझसे बोलना बंद कर दिए। करीब चार पाँच दिन तक ये सिलसिला चलता रहा। उसके बाद से मैं खुद ही जाकर उनसे माफ़ी मांगा कि ठीक है दोस्त, हम नहीं करेंगे ये काम, आप लोग जैसा करते हैं वैसे ही हम करेंगे। फिर से हमारा बोलचाल हुआ। उसके बाद मैं अगले महीने जब घर आया तो मैं रजिस्ट्रेशन करा कर अपने संस्था का मैं चला गया, और वहाँ जब काम शुरू हो गया, मैं रहता वहाँ था, काम यहाँ होने लगा, तो उनको जब पता चला तो फिर से वो लोग मेरे ऊपर भड़के, गुस्सा उस्सा हुए। तो धीरे धीरे वो लोग भी इसमें सहयोग करना शुरू कर दिए। लेकिन पहला विरोध का शुरुआत वहीं पे हुआ जिस रात मैंने जिक्र किया इस संस्था के बारे में। और घर आए तो शुरुआत में मेरे घर वालों की, और आज भी कहीं ना कहीं यह चर्चा रहती है मेरे रिलेशन में और मेरे घर परिवार में कि इनको पढ़ा लिखा के इंजीनियर बनाया गया, लेकिन यह वह काम नहीं कर पा रहे हैं, और जिस काम के लिए इनको नहीं बनाया गया वो काम कर रहे हैं। तो मैं मुझे नहीं लगता है कि मैं इंजीनियर बना नहीं बना क्या चीज़ है, लेकिन इंसान बनने की एक बेहतर कोशिश कर रहा हूँ। और मुझे लगता है कि अभी बहुत सी कमियाँ हैं जिनको सुधारना है और मैं सुधारने की निरंतर कोशिश भी करता रहूँगा। आए दिन मुझे समाज में कई लोग पूछते भी हैं कि आप क्या करते हैं, तो मैं उनसे बोलता हूँ कि मैं कुछ नहीं करता हूँ, घर ही पे रहता हूँ, क्योंकि मैं बहुत बड़ा किसी को भौकाल नहीं बनाना चाहता कि मेरा विद्यालय है, संस्था है, तमाम चीज़ें हैं। तो मैं बोलता हूँ कि मैं घर ही पे रहता हूँ, तो वो लोग ताना भी मार देते हैं। कभी-कभी अक्सर लोग मुझसे पूछ देते हैं कि कब तक घर पे बैठेंगे, कुछ तो कर लीजिए, चले जाइए दिल्ली बम्बई। या कभी मैं जिक्र करता हूँ कि मैं विद्यालय चलाता हूँ, तो आज के डेट में लोग मुझसे कहते हैं कि विद्यालय से आपको क्या मिलने वाला है, आप चले जाइए। तो मुझे लगता है कि दिल्ली बम्बई में चला भी जाऊँगा तो ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार मैं कमाऊँगा, लेकिन मेरी औकात नहीं कि मैं दो बच्चों को यहाँ पढ़ा सकूँ दिल्ली मुंबई रहने के बाद। और मैं आज इस जगह पे बैठ कर ये बोल सकता हूँ कि मैं चाहूँ तो यहाँ से पाँच सौ बच्चों को फ्री में पढ़ा सकता हूँ। यह मैं चीज़ महसूस किया हूँ। दिल्ली बम्बई जाकर दो को नहीं पढ़ा पाऊँगा, यहाँ मैं पाँच सौ बच्चों को निःशुल्क पढ़ा सकता हूँ।
अच्छा, कभी कभी मुफलिसी के हालात आते होंगे, पैसे रुपयों की कमी पड़ती होगी, तो ये जो दोस्त यार थे जो एक समय पे आपको ये संस्था चलाने के लिए मना कर रहे थे, सहयोग होता है उनकी तरफ से?
हाँ, दोस्तों की सहयोग होती है। और कहा गया कि जब आप तरक्की के राह पे निकलते हैं तो तमाम लोग आते हैं, तमाम लोग चले जाते हैं, लेकिन ईश्वर हमेशा आपके साथ रहते हैं और दोस्तों की और लोगों की सहयोग से ही सब कुछ कर पा रहे हैं। और कभी-कभी लोग मुझे देखकर हैरत में पड़ जाते हैं कि इनके सामने कभी मुसीबत टिकता ही नहीं है। और सच बात यह भी कि मुसीबत ज़्यादा से ज़्यादा तो एक हफ्ते, मुसीबत में मेरे सामने छोटा पड़ जाता है। मेरे जिद के आगे, मेरे ऊर्जा के आगे, मेरे लगन के आगे मेरी मुसीबत दो से तीन दिन, एक हफ्ते, दस दिन में ख़त्म हो जाती है। परिणाम है लोगों के सामने यह जीता जागता सबूत भी है कि मेरे पास मुसीबत ठहरता नहीं है। शायद मैं मुसीबतों में घिरा होता तो ज़्यादा ज़्यादा अब तो मेरा मनोबल टूट गया होता, मेरा हौसला ख़त्म हो गया, तो मैं भी एक सामान्य सा जीवन जीना शुरू कर दिया होता, अपने घर परिवार से बाहर निकलता ही नहीं।
अच्छा, जब कभी पैसे रुपयों के लिए लोगों से मदद मांगी जाती है तो कोई ऐसा दोस्त है जो ये कहता है कि एक काम करो भाई, तुम आ जाओ, तुम मेरे साथ नौकरी ही कर लो?
कभी कभी लोग ताने मारते, मेरे जो क्लासमेट हैं अभी वो इंजीनियर के तौर पे काम कर रहे हैं, बीस हज़ार पच्चीस हज़ार उनकी सैलरी मिलती है, तो बोलते हैं कि भाई वहाँ पे से अच्छा है कि तुम आओ मेरे साथ काम करो। तो मन में एक थोड़ा सा वो खुशी आती है कि यार तुम जाकर दस लोग के अंडर में काम करो, मेरे ऊपर मेरे अंडर में दस लोग यहाँ काम करें।
मतलब खुद ही मालिक बनने का शौक लगा है।
हाँ, लेकिन यह एक अहम की भावना से नहीं बोल रहे हैं, बस दिल में एक थोड़ा सा खुशी मिलती है कि मैं एक नेक कार्य के लिए यहाँ पर रुका हुआ हूँ और आप वहाँ बैठे। और आज के डेट में जो मुझसे जो मुझे कभी पढ़ाए थे, प्राथमिक जो शिक्षा दिए थे हाई स्कूल दस और नौ में, वो लोग बोलते हैं कि आपके इच्छा शक्ति के आगे हम लोग की इच्छा शक्ति पीछे हो गई। तो ये सुनकर खुशी मिलती है कि हमारे गुरु लोग ये बात बोल रहे हैं कि रजनीश की इच्छा शक्ति हमसे ज़्यादा, हमसे कम है हम लोगों से।
ये जो रिश्तेदार होते हैं, रिश्तेदार लोग बड़ा सवाल करते हैं इन सब चीज़ों के ऊपर कि जैसे मान लीजिए आपकी मम्मी अगर किसी की भाभी लगती हैं तो भाभी आपका बेटवा ये कर रहा है, समाज सेवा में लगा हुआ है, पैसा वैसा कमा नहीं रहा है, इंजीनियर तो बन गया, ऐसा आपके साथ भी होता होगा?
हाँ, बहुत बहुत हमेशा होता रहता है। और आज भी कई ऐसे रिलेशन के लोग हैं जो मुझसे बात तक भी नहीं करते हैं, लेकिन आप लोग सामने बता देना चाहता हूँ, जब थोड़ा सा उनका काम फंसता है तो याद भी करते हैं, तो मुझे खुशी मिलती है कि चलिए मेरे बुरे वक्त में तो साथ नहीं देते, लेकिन जब उनका बुरा वक्त आता है तो मुझसे कहते हैं, ज़रूर शेयर करते हैं। और ज़्यादातर रिश्तेदार मुझसे बात भी नहीं करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि निठल्ला है, बिना काम का इसके पास कोई काम धाम नहीं है, नहीं है कुछ पैसा भी कमा रहा है, लेकिन उनको कैसे मैं बताऊं कि जो मैं कमा रहा हूँ वो किसी आ, किसी धन दौलत और लाखों करोड़ों से कम नहीं है। मैं सुकून से ज़िंदगी जी ला जी रहा हूँ। मैं तो ये सोचता हूँ कि अगर एक लाख रुपए मैं कमा रहा हूँ और बहुत ज़्यादा टेंशन में हूँ, डिप्रेशन में हूँ, किसी दिन मुझे तबीयत ख़राब हो गया, हार्ट अटैक या कोई भी चीज़ आई, तो मैं हॉस्पिटल गया तो दो ढाई लाख तो मेरा वहीं खर्च हो जाएगा। तो इस वजह से मैं सोचता हूँ कि कम ही कम से अपना परिवार जिस तरह चल रहा है और थोड़ा सा ज़रूरत जो है उसको पूरा करते हुए चल रहे हैं, सुकून की ज़िंदगी जी रहे हैं, सुकून साथ। मेरे घर वालों को पहले थोड़ा दुख होता था, लेकिन आज थोड़ा उनको गर्व महसूस होता है जब वो लोग समाज में निकलते हैं और उनके सामने कोई बोलता है, बात करता है कि आपका लड़का बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और सुने कि ये ये काम करते हैं, कोई नहीं कर पाता, तो मेरे घर वाले आकर मुझसे बताते हैं कि अब हम लोग मार्केट जाते हैं तो आपके नाम से हमें लोग जानते हैं और हम हमारे साथ आदर सम्मान करते हैं, हमें सम्मान देते हैं, तो हमें खुशी मिलती है इस बात की।
रजनीश, आगे का सपना क्या है? छियालीस बच्चों तक, एक से शुरू हुआ ये सफ़र, आज छियालीस बच्चों तक पहुंच गया, आगे सपना क्या है? और इसके लिए एक और सवाल सबसे बड़ा रहेगा, ये आर्थिक हालातों से कैसे निपटोगे?
और आगे मैं मेरा यही वो रहा है कि टारगेट ये है कि इस साल मैं 2022 में करीब 80 बच्चों को मैं निःशुल्क शिक्षा देने के लिए कार्य कर रहा हूँ।